पद्मपुराण के अनुसार अशोक सुंदरी भगवान शिव और माता पार्वती की पुत्री थी। अशोक सुंदरी को देवी पार्वती ने कल्पवृक्ष से प्राप्त किया था। एक बार देवी पार्वती को उदास देखकर महादेव ने उनका मन बहलाने के लिए उन्हें स्वर्गलोक के नंदनवन ले गए। वहां कल्पवृक्ष को देखकर माता को अत्यधिक हर्ष हुआ और वे उनके नीचे ही बैठ गई। उस समय देवराज इंद्र ने माता की बड़ी सेवा की जिससे वे अत्यंत प्रसन्न हुई। उसी वृक्ष के नीचे बैठे बैठे माता पार्वती ने अचानक ही अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए एक पुत्री की कामना की। कल्पवृक्ष कामना पूर्ण करने वाला वृक्ष था। माता की इच्छा जानकर कल्पवृक्ष से एक अत्यंत सुंदर और तेजस्वी कन्या का जन्म हुआ। उस अद्भुत कन्या को देखकर महादेव और महादेवी बड़े प्रसन्न हुए और उसे अपनी पुत्री के रूप में स्वीकार किया। मां पार्वती ने उसे ये आशीर्वाद दिया कि उसका विवाह देवराज इंद्र जैसे शक्तिशाली युवक से होगा। समय बीता और अशोक सुंदरी जवान हो गई। उसने पृथ्वी पर सम्राट पुरुवा और देवी उर्वशी के पौत्र और महाराज आयु और राहुकन्या प्रभा के पुत्र महापराक्रमी नहुष के बारे में सुना। उस समय नहुष केवल एक बालक ही थे, पर फिर भी उन्होंने मन ही मन उन्हें अपना पति मान लिया। एक बार वो अपनी सखियों के साथ उद्यान में बैठी थी कि उसी समय हुंड नमक राक्षस वहां आया। अशोक सुंदरी का सौंदर्य देखकर वो मुग्ध हो गया और उनसे विवाह का प्रस्ताव रखा। इस पर अशोक सुंदरी ने हुंड को बताया कि उन्होंने नहुष को अपना पति मान लिया है, इसी कारण वे उससे विवाह नहीं कर सकती। यह सुनकर राक्षस ने क्रोधित हो गया और उनका अपहरण करने पर उद्धत हो गया, किंतु भगवान शिव के भय से उसका ये साहस नहीं हुआ। उसने अशोक सुंदरी से कहा कि वह नहुष को ही मार डालेगा और उसके बाद उनसे विवाह करेगा। ऐसा सुनकर अशोक सुंदरी ने राक्षस को श्राप दिया कि जा दुष्ट, तेरी मृत्यु नहुष के हाथों ही होगी। यह सुनकर वह राक्षस घबरा गया और उसने छल से राजकुमार नहुष का अपहरण कर लिया। हुंड की एक दासी नहुष के बाल रूप पर मोहित हो गई और उसे अपना पुत्र मानकर उसने हुंड से बचाकर महर्षि वशिष्ठ के आश्रम में छोड़ दिया। महर्षि के आश्रम में ही वे बड़े हुए और सभी शस्त्रशास्त्रों में पारंगत हो गए। वे वापस अपने पिता आयु के पास पहुंचे और सारे राज्य को संभाला। नहुष के बाद महाराज आयु के चार और पुत्र हुए क्षत्रवृद्ध, रंभ, रजी एवं अनेनस। ये सभी और समस्त राज्य नहुष के संरक्षण में सुरक्षित रहने लगे। जब हुंड को इसका पता चला तो उसने अशोक सुंदरी के अपहरण का प्रयास किया, किंतु मार्ग में ही उसका सामना नहुष से हुआ और उस युद्ध में नहुष ने हुंड का वध कर दिया। अशोक सुंदरी ने नहुष को अपने बारे में बताया और कहा कि समय आने पर उन दोनों का विवाह अवश्य होगा। इसी बीच इंद्र के हाथों वृत्रासुर का वध होने से उन्हें ब्रह्महत्या का पाप लगा और वे एक शून्य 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 वर्षों तक प्रायश्चित करते रहे। उसी काल में देवताओं ने नहुष को इंद्रपद प्रदान किया। देवराज बनने के बाद नहुष ने महादेव और देवी पार्वती की सहमति से अशोक सुंदरी से विवाह किया।
हालांकि बाद में इंद्राणी शची पर कुदृष्टि डालने के कारण नहुष श्रापग्रस्त हुआ और अजगर के रूप में पृथ्वी पर गिरा। कालांतर में युधिष्ठिर के हाथों उसे श्राप से मुक्ति मिली। मत्स्य एवं अग्नि पुराण के अनुसार नहुष और अशोक सुंदरी को सात पराक्रमी पुत्रों की प्राप्ति हुई। हालांकि महाभारत के अनुसार इनके छह और कूर्म एवं पद्म पुराण के अनुसार इनके पांच पुत्र ही बताएं।